यहां पाते क्या सदर में हम लोग की बात नहीं उठा पाते हैं वोट जब लेने लेने लेना होता है हाक हाथ कोड़ पबलीक का अगर यहां पे जिसे सिक्स लाइन बन गया फॉर लाइन बन गया और इंट्रनेस्ट बन जाएगा जिससे होगा कि बड़ी-बड़ी केम्पीनिय करेंगी कहां करेंगी सरकार ने सारी जहाजों को बेंच डाला है एक भी जहाज उसके पास नहीं है हवाई अड़े बिक गए तो नमस्कार तो सतका साथी में स्वागत था और इस वक्त हम हैं खिरिया के बाग में और जो की इंट्रें नेशन एरपोर्ट की जो सरकार मांग है उस पर जो लोग यहां किसान इनकी जमीने हैं और लोग देने के लिए तराज हैं आये इन दोबारा इंसे फिर पुछते हैं जो भी विचारन का है आये तुनते इंसे हैं अशा चाचे जी एक सवाल पुछना चाहते अपसे हैं कि जो इंट्रेंशन एरपोर्ट सरकार मां कर रहे हैं नापने वाले पहले दिन है बार ब्रोट की बाठ तो उसमें थिम आये थे और पूलिस वाले थे यसो थे और कानी गोह थे नेकपाल थे सब लोग थे उसमें पीएसी उसमें थे और वो सब आए दिन में बारतारिक को दिन में अपना सिकड़ी उकड़ी गिराने लगे तो सब आवरती पूछी तो यहां कि आवरती बेचारी सब मदद बहुत की लड़ाई तूनी लोगों के ऊपर है चल रही है हम लोगों को तो सब अपनी पूछने के लिए आए हैं और आप लोग पाइसे पाएंगे तो जब ओले फिर बात बोली कि नहीं यह तो नापेगा नहीं जो फसल देखने आते हैं तो नजर से देखते हैं कड़ी से थोड़ी नापते हैं तो वो बोले कि अरे यह हवाई एड़ा बनेगा और एएरपोर्ट बनेग करने के लिए थे लिए नापने के लिए लिए दिन की नापाई जो खाई होती है रात को नहीं होती है ये सब बारा एक बजे चोरी करने के लिए रत में बारह एक बज़े तो आउरतों को पकड़ Apollo के ठेल दिए धान के थेल लोगों को मारे सब पेचारी भी ठ्वाँ अउन्हों सब को मार दिए हम उस गानों को चाचा है उनको हाथ मार के पिक्चर कर दिये कपिल देवा कपिल यादो अब फिर देखिए एक नवजमान लवंडा आप की तरीका से थे उनका पूरे जांक पर डंडे-डंडे मार दे काली-काली कजड़ी जमी थी पुलिस वाले अहर-घर में एक पुलिस वाले घुस तर ने और देखिए घर में घुस गए सबके घर में घुस घर के कुंडी बाहर से चड़ा दिया अंदर वाले अंदर बाहर वाले बाहर आई इसमें बाहर जो निकल गए वो चोर-चोर चिलाए फिर पासियाना में गए फिर वहां भी चोर-चोर चिलाए अजब जनता चोर चिलाए तो वो सब खुद चोर-च लोग बन कर देजिए आप लोगों को सहमती से आपकी जमीन लिया जाएगी जबरदस्ती नहीं लिया जाएगा हम लोग क्यों हटेंगे हम लोग तो कहते हैं हम लोग को लिखित मिल जाएगी जब तक हम लोग को परमार नहीं मिलेगा लिखित का लिखित कागज नहीं मिलेगा ताब तक हम लोग अपना धरना नहीं बंद करेंगे हमको कोई विश्वास नहीं है जब अधिकारी रात का या क तो हम लोग फिर तो जाएंगे रात में फिर ऐसे आके हम लोग को साथ यही नतीजा करेंगे तो हमको किसका विश्वास है और डीएम का नश्वास है किसके नहीं विश्वास है। इनके लिए बढ़ते हैं हम लोग तो पूरी यही मांग है कि अपनी हवाई उनकी जो हवाई अड़ा है अपनी मास्टर प्लान और रद करें जब तक और रद नहीं करेंगे तब तक हम लोग हटेंगे नहीं हाँ पता है एक दो घंटे पहले हम लोग की पता चली तो हम लोग को कोई तैयारी नहीं थी तो उनका सासन पर सासन तो उनका है और पचास आठ जने गए वहाँ यहां से जब यहां से गए तो वहां के पूलिस वाले लोग और उनकी जो उनकी पार्टी थी उनकी पार्टी थी तो उनके कर करता तो बोले कि आरे आप लोग चले जाएए पांच लोग रहिए और इसके बाद अपना द्यापन दे करके महलाओ को उठाद नहीं सब कूरसी पर से यह बताई एक पांच जने वहां क्या करने के लिए रहेंगे जमीन सब के गई क्या हम लोग जनता बेकूफ है ओ निरहुआ कैत नबड़ा कलेटर बन की नहीं आया है कि निरहुआ के लिए कूरसी माला फूले स्वागत के लिए है क हम लोग कहा है जब शांशद हो हैं हम लोग कहा है वहां जाने कि लेकिन उनका पूली सब्सक्षापम पर शॉख ननता जो है उनकी पार्टी इस सब कितने बड़े दोख्ये बाज बाज़ बाज की तो वो यह आने पर यह शुफ किया निरहुआ कर्च ऊह पर नहीं होग घर तो हम लोग राजी नहीं हुए हम लोग तो घेर लिए उनको अगर जादा हो गया होता तो उनको हाट हो गया हो तो यहां चले गए होते हैं है कि वह प्रश्पा और ने रहते हैं कि एक त्रॉप आया बात करें गे कि अपय कि यह पुछा रहें है भुट ट से इक ऻोट कैने लेन के लेना होता है हाठल गोड़ते हैं और फिनियों को दोड़ाी है कि अरे फिर समय आएगी हम लोग तो बार-बार काते हैं कि जो हम लोग को यावाज नहीं उठाएगा सदर में अगर फिर वे बैक्ति यहाँ आएगा तो हम लोग जाड़ू से और लाठीयों से उनकी पिटाई करेंगे हम लोग तो पूरे तायर गांगे हम लोग तो नहीं यहाँ पर अपनी समय निकाल के आ रहे हैं अपना धर्ना देख रहे हैं वह लोग क्या परसान कि अधरना बंद करने के लिए कह रहे हैं कि जो इंदु चोदुरी आए थी इससे पहले राकिस्टिक आए थे पुनम पंडित लोग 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 किसान नेता भी हैं और समास्व हम लोग को आने से रहा तो हम लोग को साहस बढ़ा हो सबको हम लोग को सिखा के गए हैं तब ही तो हम लोग आज धरना चला है तो हम लोग को क्या पता धरना कैसा होता है उनी लोग को बल की उनी लोग की बुद्धी पे हम लोग चल रहे हैं ने किसी से लड़ाई ने किसी कर नहीं आएंगे। तो आए आगे बात करते हैं और यहां के जो अधिक्स जी हैं उसे कुछ बाततीए का वी अच्छा और ध्य में अधिक्सा हम को चांस ही नजर नहीं आ रहा है हम पूरा विश्वास के साथ बैठें कि जीत हमारी ही होगी संघर्सों में बल होता है संघर्सों की ताकत के आगे सारी ताकत नगन होती है और उसे उन ताकतों में भी अगर कहीं जनता की ताकत है तो इस लोगतंतर में जनता के हाथ में वो पावर है कि जब चाहे तक था उलड़ दे जब चाहे तब बना दे तो इनको तो पता चलना ही चाहिए कि जिस जनता को ये उजाड रहे हैं जिनके घर, दुवार, खेत, बारी सब कोचे ले ले रहे हैं तो ये जनता समझ रही है कि जेवर वालों के तरह से हम लोगों कभी पन्नी डाल कर कहीं जाकर बिरान में बसना पड़ेगा तो जनता इस बात पर आज ही नहीं है और फिर मेरे समझ में एक बात नहीं आते कि जनता क्यों दे जमीन उनको गर एरपोर्ट बनाना है तो कोई ऐसी जमीन की वो तलास करते जो कंकड़ीली और पत्थरीली हो तो वो जमीन को क्यों नापे हैं क्या है उनका उस जमीन पर यह जनता में जब लोग संख्या बढ़ेगी तो उसी जमीन पर रहेगी जनता वो क्या अपने आसमान में बसेंगे जनता की वो जमीन ले लेंगे अगर जनता की जमीन जिसको कहते हैं को सरकार की जमीन है तो अगर कोई सरकार अपने घर से जमीन लाकर के यहां पर रखता था मानते कि सरकार की जमीन है तो जमीन तो जनता की है जो इस देश के लोग है जो नागरिक है उन नागरिकों की जमीन है किसी ब्यक्ति विसेश की जमीन नहीं है हम मानते हैं कि सरकार का एक अधिकार होता है लेकिन जिस देश में सरकार अपने परजा को या अपने देश के जनता को इदम सताने पर उतर जा उजाडने पर उतर जा वो सरकार को ये जनता सरकार कैसे मानेगी अपनी सरकार तो नहीं मान सकती। अंतर इतना ही होता है कि उनकी रोटी में घील लगार होता है और हमारी रोटी सोखी होती है इतना ही का अंतर खाना वो भी वही खाते हैं तो उनको भी तो सोचना चाहिए कि उपजाओ जमीन को अगर हम ले लेंगे तो यह जनता खुद अपना पेट कैसे भरेगी और कैसे हमा पर रही है कि उन्होंने इसका कोच किया इसका नीवारण किया आज जनता अपने पेर पर कड़ी है आज बहले ही रुखा सुक़ा कहती हो लेकिन मिल जाता है और इनको आगि भिकास का नाम दे रहें ज़ा है तो इहाँ पर क्यों भिकास का उनको चिंता पकड लिये अजो बिचली नहीं पहुंच पाई यहां आज तक कोई फोन का मतलब नहीं जहां ट्रेली फोन क्या होता है, जहां पर आने जाने के लिए कोई यातायात का साधन नहीं है, आईसे लोगों के बीच में जाते जिने रोजगार कोई नजर नहीं आता है आईसे लोगों के विकास के लिए गर करते कुछ कालकार खाने लगाते कुछ ऐसे धंदे वहाँ पर पैदा करते कि लोगों को वहाँ पर रोजी रोजगार कमाने के एक सुभिधा होती हम तो नमक रोटी खा रहे हैं तो हमारे विकास करने चले आए पता यह चला कि वह भी नमक रोटी हमारी उठा कर ले जा रहे हो और हमारा कर रहे हो कि हम विकास कर रहे हैं मैं एक बात आप लोगों के मादम से जाना चाहता हूँ कि ये कहें कि मैं सरकार से पूछ रहा हूँ इस चीज को कि हमने अनियाजमगड की लोगों ने कभी हवाई अड़ा नहीं मांगा विकास की बात पर उन्होंने ये कहा कि कुछ ऐसे धंद यहां पर चालू किये जाएं कि लोगों की रोजी रोटी का एक साधन उपलब्ध हो और लोग कमा खा सकें लेकिन हवाई अड़ा तो आजमगड जनता ने मांगा नहीं था और वो भी इंटरनेशनल हवाई अड़ा बना रहे हैं जे माना जो हवाई पस्री बनी थी किसी एक चीज की हो सकता को देख करके की बाई कभी इमर्जन्सी में किसी नेताको आना पड़ा को या कोई बड़े अधिकारी को आना पड़ा तो हेले काप्टर पर उतारा जा सकें चार्टर के लिए बना था और इससे अधिक की जरूत यहां है भी नहीं आजयम गड़ में ना ही कोई उद्योग है ना ही ऐसा कोई परेटर कस्थल है जहां देश विदेश के लोग आएंगे देखने के लिए तो आजयम गड़ के इन किसानों के मजदूरों के जो अपनी रोटी मुश् कि अगर हवाई अड़ा इनका बनता हो कातेम विकास कर रहे हैं तो जो आएगा प्लेन से वो सीधे चार्चका पर बैठेगा अपनी और चला जाएगा अपने घर जो प्लेन से चलने की छमता रखता उसके पास चार्चका भी होगी और वो चला जाएगा वहां बगल में खो पर किसका रुजगार लगेगा ना उरिक से सजाएगा ना तिन पहिया से आटो सजाएगा और नाहीं ठेला वालों का काम होगा नाहीं बोरा ढोने वालों का काम होगा जो कौन सा रुजगार आप उससे बढ़ा रहे हैं जिसका रहें कि विकास होगा क्या देना चाहते विक देदेंगे और उन्होंने एक बार तो यहां तक किसे नेता ने कहा या जिला अधिकारी ने कहा कि विकास तो जमीन पर ही होगा तो हमने उनसे प्रस्ण कर लिया माने वर आपकी बात में दम है कि विकास जब होगा जमीन पर ही होगा लेकिन किरपा करके ये बताए कि खेती कहां होगी अनि अगर वो यह बता देते कि खेती कहा होती तो हम मान लेते तो पहले जमीन पर खेती की जरूरत है जहां उपजाओ जमीने जहां घनी अबादी यह वहां जहां खेती होती है उपजाओ जमीने हैं हर फसल हम यहां उगा लेते हैं इस खेती को जमीन पर रखने की जरूरत है और जहाज के ये लिए हम बिरोध नहीं कर रहे हैं। वहाँ पर ऐसे तमाम जगहें मिलेंगी तो उपना जाकर बनाएं और जहां लोग जीविका चलाने के लिए कमा रहे हों वहाँ लोगों को उजार करके आप बताईए कि लगबग 40-50,000 लोग बेघर होंगे जी आठ नो गाउं के मिला करके लगबग 50,000 लोग बेघर होंगे इनने 50 लोग अगर निकल जाते हैं एक तरफ तो सरकार नहीं बसा पाती उनको हम लोगों ने एक बार खाना बदोस लोगों के लिए आवाज उठाया था बहुत दिन हो गया कांगरिस की सासन की बात है हमने का मांग किया था कि इन खाना बदोस लोगों को जमीन दे करके बसा दिया जाए फिर वहाँ से अपने ये रोजी रोजगार के राह को ढूड़ेंगे तो उन्हों सरकार ने जबाब दिया था कि हमारे पास कोई जमीन नहीं है तो क्या इस सरकार ने कहीं से जमीन किसी देश से उठा करके यहां पर लाकर नई जमीन रखा है जो यह पचास हजार लोग उजड जाएंगे बेगर के होंगे तो उनको कहां से जमीन देंगे हो है कोई उनके पास विकल्ब और एक बात और कर दूँ हमें जानना चाहते हैं कि भारत सरकार के पास जहाज कितनी है आप बता सकते हैं कि कितनी जहाज है भारत सरकार के पास जाने कि भारत सरकार ने सारी जहाजों को बेंच डाला है एक भी जहाज उसके पास नहीं है हवाई अड़े बिक गए हैं हवाई अड़े भी उसके नहीं है जब तुम्हारे पास हवाई अड़े नहीं हवाई जहाज नहीं तो पर हवाई अड़े के बिस्तार बिस्तारी करण क यह जो प्लान तुमने बनाया किसके लिए क्यों बना रहे हो इसको बना करके बेचोगे इसको किसी पुझी पती के हाथ उन्होंने कहा था कि यह वर का एयरपोर्ट हमारा एसिया का नंबर वन का एयरपोर्ट है लेकिन विका कितने में इसको नहीं बताया उन्होंने कुछी नगरवाला एयरपोर्ट बिका कितने में कोई नहीं जाना लेकिन बिका लखनव का एयरपोर्ट बिका किसे नहीं जाना कितने बिका लेकिन बिका तो जब तुम्हारे पास जहाज नहीं तो पर हवाई अड़ा काहिक लिए बना रहे हो भई जो सरकारी कलकार खाने थे बेचे सरकारी इतने परिष्ठान से सबको तुमने बेच डाला अब एक जमीन बची है इसे पर हाथ लगाए है तो वो लोग तो भाई बेच डाले नहीं कोई बोला सरकारी करमचारे या प्राइबेट करमचारे अरे किया लजा रहा भाई वह? तो अब आप बताईए कि जब सब कुछ बेच लिया तो अब बागी बची जमीन इस जमीन को बेच करके यह आदमी अब क्या बेचेगा जमीन बेचने के बादू क्या तब पार्लामेंट बेंचेगा और देश का पूरा अपने अधिकार का जो होता है वो सब कुछ बिदेशी हाथों को समप देगा वो ये कोछ करेंगे जिनके लिए हमारे पुरवजों ने संघर से लड़कर फांसी पर जूल कर सब कुछ बरबाद करके जिस आजादी को य वजों का दोस है कि हमारा दोस है आने वाली पीड़ी हमको क्या कहेगी ये जमीन अगर हम भी दे देंगे हमारे बच्चे बेना घर बार के होंगे और ये कभी सुनेंगे कि हमारे पास खेती थी हमारे पास मकान थे हमारे गाउं थे हमारे हम लोगों के परिवार थे तो क्या हुआ सरकार ने ऐसे ले लिया और लोग कुछ नहीं किये तो क्या हमको आने वाली पढ़ी माफ करेगी यह कभी माफ नहीं करेगी इसलिए हम अपने जमीन पर अपने बच्चों के भविश्च के लिए अपने भविश्च के लिए हम